दोस्तों इस वीडियो में मैं आप लोगों को Bihar board matric sent up exam का मैथ का 60 ऑब्जेक्टिव का आंसर की को बतलाऊंगा। यदि जो आप लोग भी मैट्रिक का सेंटअप एग्जाम दे करके आए हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, यहाँ पे आप लोगों को सही सही आंसर मिल जाएगा। साथ ही साथ एक बार आप लोग पूरा वीडियो को देख लेते हैं तो रिवाइज हो जाएगा। इससे आपको बोर्ड एग्जाम में काफ़ी ज़्यादा फायदे मिलेंगे, क्योंकि ये क्वेश्चन जो कि बोर्ड एग्जाम में भी पूछे जा सकते हैं, इसलिए आप लोग आराम से लास्ट तक देख लीजिएगा। साथ ही साथ आप लोग अभी तक मैट्रिक का अच्छे तरीक़ा से तैयारी नहीं किए हैं तो एक चैनल ओपन किया गया है जिसका नाम है ऑनलाइन रीडिंग क्लास। आप लोग उस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया गया है, जा कर के उस चैनल को सब्सक्राइब जल्दी से कर लीजिए। स्टार्ट करते हैं वीडियो को, वीडियो को एक लाइक भी कर दीजिए तब तक। दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में पूछा गया है, यदि a equal to three पर पावर फोर गुने फाइव क्यू तथा b equal to three square गुने फाइव स्क्वायर, तो यहाँ पे मासा ए बी का पूछ रहा है। देखिए फर्स्ट का क्या हो जाएंगे, फर्स्ट का यहाँ पे ए हो जाएंगे, ठीक है, 225 हो जाएंगे। फटाफट यहाँ पे कर लेंगे। देखिए दो का क्या हो जाएंगे, ज़्यादा जो यहाँ पे दो का क्या हो जाएंगे, दो का बी हो जाएंगे, ठीक है, तैंतालीस बाई यहाँ पे निन्यानवे हो जाएंगे। चलिए दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन नंबर तीन में पूछा गया है, चतुर्भुज के सभी चारों कोणों का योग होता है। देखिए चतुर्भुज का चारों कोण यहाँ पे पूछ रहा है, the sum of all four angle, ठीक है, चारों कोण यहाँ पे पूछ रहा है उसका योग तो कितना होता है, तीन का क्या हो जाएंगे, तीन का सी हो जाएंगे, ठीक है, तीन सौ साठ डिग्री, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चार, ग्यारह बाई यहाँ पे अस्सी का दशमलव प्रसार कितना होगा, ये सॉरी यहाँ पे क्या होगा, शांत अशांत आवृत्ति कौन होगा, चार का क्या हो जाएंगे, चार का ए हो जाएंगे, ठीक है, शांत हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर पाँच में पूछा गया है, यहाँ पे निम्नलिखित में कौन सी अभाज्य संख्या है, चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो यहाँ पे पूछा गया है which of the following is a prime number, यानी अभाज्य संख्या यहाँ पे पूछा गया है। पाँच का क्या हो जाएंगे, पाँच का बी हो जाएंगे, इकतालीस हो जाएंगे। चलिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर यहाँ पे छः में पूछा गया है, बहुपद एट एक्स प्लस चौदह का शून्यक है, कितना हो जाएंगे, छः का क्या हो जाएंगे, छः का बी हो जाएंगे, ठीक है, माइनस सेवन बाई फोर हो जाएंगे, ठीक है, बी हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर सात में पूछा गया है, एक सौ अट्ठाईस बाई एक सौ अड़सठ का सरलतम रूप है, सात का क्या हो जाएंगे, सात का बी हो जाएंगे, ठीक है, सोलह बाई इक्कीस हो जाएंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर आठ में पूछा गया है, निम्नलिखित में कौन अपरिमेय संख्या है, चार ऑप्शन दिए गए थे, इनमें अपरिमेय कौन है, आठ का क्या हो जाएंगे, आठ का डी हो जाएंगे, ठीक है, रूट पाँच हो जाएंगे।
चलिए क्वेश्चन नंबर नौ में पूछा गया है, निम्नलिखित में कौन द्विघात समीकरण है। नौ का क्या हो जाएंगे, नौ का ए हो जाएंगे, ठीक है, x plus one square equal to three x plus one हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर दस में पूछा गया है, निम्नलिखित में कौन परिमेय संख्या है। परिमेय कौन है, चार ऑप्शन दिए गए हैं। दस का क्या हो जाएंगे, दस का ए हो जाएंगे, ठीक है, रूट नौ हो जाएंगे। Which of the following is, यहाँ पे रेशनल नंबर पूछ रहा है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, निम्नलिखित में कौन द्विघात बहुपद है जिसके शून्यक पाँच और माइनस तीन है। द्विघात बहुपद है जिसके शून्यक पाँच और माइनस तीन है, क्या हो जाएंगे, ग्यारह के क्या हो जाएंगे, ए हो जाएंगे, ठीक है। देखिए आप लोग तोड़िएगा तो पाँच तिया पंद्रह हो जाएंगे, ठीक है, इसलिए पाँच भी हो जाएंगे और यहाँ पे माइनस तीन आ जाएंगे, ठीक है, इसलिए देखिए आप लोग यहाँ पे निकल रहा है तो ग्यारह का क्या हो जाएंगे, ए हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर बारह पूछा गया है, निम्न में कौन three x minus y equal to zero तथा three x plus y five y equal to छत्तीस का हल है। बारह का क्या हो जाएंगे, बारह का ए हो जाएंगे, ठीक है, एक्स इक्वल टू क्या हो जाएंगे टू और वाई इक्वल टू छः हो जाएंगे, आप लोग निकालिएगा तो। क्वेश्चन नंबर तेरह, बहुपद एक्स स्क्वायर माइनस पंद्रह एक्स प्लस छप्पन का घात कितना है। तेरह का क्या हो जाएंगे, तेरह का बी हो जाएंगे, ठीक है, टू हो जाएंगे। यहाँ पे डिग्री ऑफ द पोलिनोमियल्स पूछा गया है, ठीक है, इतना का। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे चौदह में पूछा गया है, यदि दो चरों में दो रैखिक समीकरणों के आलेख प्रतिच्छेदी रेखाएं हो तो हलों की संख्या है। चौदह का क्या हो जाएंगे, चौदह का ए हो जाएंगे, ठीक है, सिर्फ एक हल होंगे। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे पंद्रह में पूछा गया है, दिखा यहाँ पे त्रिघात बहुपद p x equal to x cube minus three x square plus x plus one के शून्यकों का योग होगा। देखिए पंद्रह का क्या हो जाएंगे, पंद्रह का बी हो जाएंगे, ठीक है, तीन हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे सोलह में पूछा गया है, समांतर श्रेणी का आवर्त सॉरी यहाँ पे समांतर श्रेणी का सार्व अंतर होगा। आप लोग निकालिएगा यहाँ पे समांतर श्रेणी, ठीक है, श्रेणी यहाँ पे पूछा गया है, ठीक है, श्रेणी अलग होता है। सोलह का क्या हो जाएंगे, सोलह का सी हो जाएंगे, ठीक है, चार वाई यहाँ पे तीन हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर सत्रह, यदि a x square plus b x plus c equal to zero मूल समान हो तो निम्नलिखित में कौन सत्य है। देखिए सत्रह का क्या हो जाएंगे, सत्रह का ए हो जाएंगे, ठीक है, b square equal to a c हो जाएंगे, ठीक है। चलिए दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन नंबर अठारह, पूछा गया है सभी वर्ग होते हैं, सभी वर्ग जो कि क्या होते हैं, समरूप होते हैं, ठीक है, सिमिलर हो जाएंगे, अठारह का ए हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, द्विघात समीकरण A x square A x square plus B x plus C equal to zero, A not equal zero का मूल होता है। देखिए उन्नीस का क्या हो जाएंगे, उन्नीस का ए हो जाएंगे, ठीक है, एक्स इक्वल टू हो जाएंगे minus B plus minus root B square minus four A C हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर बीस में पूछा गया है त्रिभुज पी क्यू आर में क्यू आर को एस बिंदु तक बढ़ाया गया है जिससे यहाँ पे angle P R S equal to hundred degree तथा एंगल यहाँ पे पी क्यू इक्वल टू क्या सत्तर डिग्री, तो यहाँ पे एंगल क्यू पी आर का मान कितना होगा। देखिए बीस का क्या हो जाएंगे, बीस का ए हो जाएंगे, ठीक है, थर्टी डिग्री निकल जाएंगे, ठीक है। चलिए दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन नंबर इक्कीस में पूछा गया है समांतर श्रेणी का यहाँ पे पच्चीसवां पद होगा, पच्चीसवां पद कितना होगा आप लोग निकालिएगा, तो एपी यहाँ पे पूछा गया है, ठीक है, ट्वेंटी फाइव का, ठीक है, तो यहाँ पे पच्चीसवां पद कितना होगा आप लोग फटाफट कमेंट करके बताइए। इक्कीस का क्या हो जाएंगे, इक्कीस का बी हो जाएंगे, तिरपन हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर बाईस, बिंदु आठ जीरो स्थित है, यहाँ पे किस अक्ष पे, चार ऑप्शन दिए गए हैं, बाईस का क्या हो जाएंगे, बाईस का ए हो जाएंगे, ठीक है, प्रथम पद पे। क्वेश्चन नंबर तेईस, समांतर श्रेणी इक्कीस अठारह पंद्रह का कौन सा पद जीरो है, तो यहाँ पे कौन सा पद जीरो है, तेईस का क्या हो जाएंगे, तेईस का ए हो जाएंगे, ठीक है, छठा पद जो कि जीरो हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर चौबीस, निम्नलिखित में कौन समांतर श्रेणी नहीं है, चार ऑप्शन दिए गए हैं, ए देखिए समांतर श्रेणी है, ए भी समांतर श्रेणी हो जाएंगे, ए भी हो जाएंगे, और ए जो कि समांतर श्रेणी नहीं है इसलिए डी हो जाएंगे चौबीस का। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे पच्चीस में पूछा गया है यदि किसी द्विघात बहुपद P x equal to x square minus two x plus eight एक एट के शून्य अल्फा बीटा हो तो alpha into beta, alpha into beta का यहाँ पे क्या हो जाएंगे, देखिए सॉरी यहाँ पे पच्चीस में पूछा गया है, पच्चीस का क्या हो जाएगा आंसर, देखिए यहाँ पे पच्चीस का क्या हो जाएंगे, ए हो जाएंगे, ठीक है, आठ हो जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे if alpha beta are the zero of any, ठीक है, क्वाड्रिक पॉलिनोमियल्स पूछा गया है, ठीक है, क्वाड्रिक पॉलिनोमियल्स इतना दिया हुआ है तो अल्फा इंटू बीटा हो जाएंगे, अल्फा इंटू बीटा क्या हो जाएंगे, आप लोग बैठाइएगा फार्मूला पे तो कितना आ जाएंगे, आठ आ जाएंगे। क्वेश्चन नंबर छब्बीस, त्रिभुज ए बी सी जिसके शीर्ष ए इक्वल टू इतना इतना दिया हुआ है तो केंद्रक यहाँ पे निर्देश निर्देशांक है। देखिए छब्बीस का क्या हो जाएंगे, छब्बीस का सी हो जाएंगे, ठीक है, यहाँ पे नौ बाई टू थ्री हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, यदि दो समरूप त्रिभुजों के क्षेत्रफलों का अनुपात सौ यहाँ पे रेशियो एक सौ इक्कीस हो तो उनके संगत भुजाओं का अनुपात कितना होगा, सत्ताईस का क्या हो जाएंगे, सत्ताईस का डी हो जाएंगे, ठीक है, दस रेशियो यहाँ पे ग्यारह हो जाएंगे।
चलिए क्वेश्चन नंबर 28 में पूछा गया है, बिंदुओं इतना इतना दिया गया है तो इस बीच की दूरी कितना हो जाएंगे, आप लोग निकालिएगा तो कितना दूरी हो जाएंगे, 28 का क्या हो जाएंगे, 28 का देखिए बी हो जाएंगे, ठीक है, रूट टू हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 29, दो यहाँ पे समान कोणिक त्रिभुजों में उनकी संगत भुजाओं का अनुपात सदैव समान रहता है कहा जाता है, क्या कहते हैं हम लोग, थेल्स प्रमेय, ठीक है। 29 का क्या हो जाएंगे, ए हो जाएंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर 30, मूल बिंदु का नियतांक है, देखिए मूल बिंदु का नियतांक क्या होता है, जीरो जीरो होता है। 30 का क्या हो जाएंगे, 30 का डी हो जाएंगे। द यहाँ पे सॉरी यहाँ पे क्वेश्चन नंबर इकतीस इकतीस में पूछा गया है, यदि त्रिभुज पी क्यू आर में पी क्यू इक्वल टू छः है, क्यू आर इक्वल टू बारह सेंटीमीटर और पी यहाँ पे आर पी इक्वल टू छः रूट थ्री है, तो यहाँ पे सेमी तो इकतीस का क्या हो जाएंगे, इकतीस का इकतीस का ए हो जाएंगे, सिक्सटी डिग्री हो जाएंगे। फटाफट आप करेंगे, काफ़ी ज़्यादा समय लग रहा है, वीडियो को लॉन्ग बनाने से कोई फ़ायदा नहीं। बत्तीस में यदि बिंदु यदि बिंदुओं इतना इतना तो यहाँ पे को मिलाने वाले रेखाखंड क्या हो जाएंगे, अल्फा का मान बत्तीस का क्या हो जाएंगे, फटाफट करेंगे, बत्तीस का बत्तीस का ए हो जाएंगे, जीरो हो जाएंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर तैंतीस, त्रिभुज एबीसी में यहाँ पे डीसी पैरेलल बीसी और यहाँ पे AD by DB equal to इतना इतना दिया हुआ है, तो वन सेमी हो तो ई सी इक्वल क्या हो जाएंगे, तैंतीस का क्या हो जाएंगे, तैंतीस का ए हो जाएंगे, दो सेंटीमीटर हो जाएंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चौंतीस, यदि कॉस थीटा इक्वल टू यहाँ पे पाँच बाई तेरह हो तो कॉसेक थीटा का मान क्या हो जाएंगे, चौंतीस का क्या हो जाएंगे, डी हो जाएंगे, ठीक है, बारह बाई तेरह। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, काफ़ी बार बोर्ड एग्जाम में पूछा गया है। चलिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर पैंतीस, यदि एक बारह मीटर ऊंचे खंभे की छाया पृथ्वी पर चार बाई रूट थ्री मीटर लंबी है तो सूर्य का यहाँ पे उन्नयन कोण है कितना हो जाएंगे, पैंतीस का क्या हो जाएंगे, पैंतीस का बी हो जाएंगे, ठीक है, सिक्सटी डिग्री हो जाएंगे। नंबर छत्तीस में पूछा गया है one plus tan square theta equal to क्या हो जाएंगे, देखिए one plus tan square theta equal to क्या हो जाएंगे, सेक स्क्वायर थीटा, बी हो जाएंगे छत्तीस का। क्वेश्चन नंबर सैंतीस, आर त्रिज्या वाले वृत्त के लिए थीटा कोण वाले त्रिज्या खंड के चाप की लंबाई है, क्या हो जाएंगे, सैंतीस का क्या हो जाएंगे, सैंतीस का ए हो जाएंगे, ठीक है, थीटा बाई तीन सौ साठ डिग्री गुने पाई आर स्क्वायर हो जाएंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर अड़तीस, अड़तीस में पूछा गया है यदि एक वृत्त का परिमाप और क्षेत्रफल संख्यात्मक रूप से बराबर है तो उससे वृत्त की त्रिज्या है, अड़तीस का क्या हो जाएंगे, अड़तीस का डी हो जाएंगे, ठीक है, टू इकाई हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर चालीस, यदि ए इक्वल टू थर्टी डिग्री तो यहाँ पे sine A into cosec A equal to क्या हो जाएंगे, उनचालीस का क्या हो जाएंगे, उनचालीस का ए हो जाएंगे, वन हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर चालीस, एक चक्कर में चौदह सेमी त्रिज्या के पहिया द्वारा तय की गई दूरी कितना हो जाएंगे, चालीस का क्या हो जाएंगे, चालीस का बी हो जाएंगे, ठीक है, अट्ठासी सेंटीमीटर हो जाएंगे।
चलिए यहाँ पे क्या हो जाएंगे, अट्ठासी सेंटीमीटर हो जाएंगे। बयालीस नंबर क्वेश्चन में यदि शंकु की त्रिज्या आर तथा यहाँ पे तिर्यक ऊंचाई एल हो तो वर्क यहाँ पे पृष्ठ का क्षेत्रफल होगा। बयालीस का क्या हो जाएंगे, बी हो जाएंगे, पाई आर एल हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस में पूछा गया है निम्नलिखित में कौन वन बाई टू के बराबर है। देखिए चार ऑप्शन दिए गए हैं, क्या हो जाएंगे, तैंतालीस का डी हो जाएंगे, ठीक है। साइन तीस का मान कितना होता है, वन बाई टू हो जाएंगे, ठीक है, इसलिए डी हो जाएंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर यहाँ पे चौवालीस में पूछा गया है, अब दो बेलनों की त्रिज्याओं का अनुपात टू रेशियो थ्री है और उनकी ऊंचाइयों का अनुपात इतना है तो उनके आयतन का अनुपात कितना हो जाएंगे। देखिए इसका बी हो जाएंगे, ठीक है। ये आंसर में थोड़ा सा डॉट है, आप लोगों को आंसर मालूम हुआ था कमेंट कर दीजिएगा। पैंतालीस नंबर क्वेश्चन, देखिए पैंतालीस लॉन्ग है, पैंतालीस का क्या हो जाएंगे, पैंतालीस का डायरेक्ट आंसर जो कि बी हो जाएंगे, ठीक है, सिक्सटी डिग्री। क्वेश्चन नंबर छियालीस, जब दो सिक्के उछाले जाते हैं तो चीत आने की, दो चीत आने की प्रायिकता क्या होगी, प्रोबेबिलिटी पूछा गया है, ठीक है। यहाँ पे the probability of getting two heads when two coins are tossed is कितना हो जाएंगे, छियालीस का फटाफट छियालीस का बी हो जाएंगे, वन बाई फोर हो जाएंगे। सैंतालीस, पी ए और पी बी ओ केंद्र वाले वृत्त की स्पर्श रेखाएं यदि इतना इतना दिया हो तो क्या हो जाएंगे, सैंतालीस का, सैंतालीस का ए हो जाएंगे, ठीक है, सिक्सटी डिग्री हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस, यदि cos A equal to sine A हो तो ए का मान क्या हो जाएंगे, अड़तालीस का क्या हो जाएंगे, अड़तालीस का बी हो जाएंगे, ठीक है, जीरो डिग्री हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर उनचास, एक यहाँ पे अर्धवृत्त का कोण होता है कितना डिग्री का, उनचास का क्या हो जाएंगे, उनचास का डी हो जाएंगे, ठीक है, एक सौ अस्सी डिग्री। क्वेश्चन नंबर पचास, four sine square theta plus four cos square theta equal to क्या हो जाएंगे, पचास का क्या हो जाएंगे, पचास का डी हो जाएंगे, ठीक है, फोर हो जाएंगे।
डॉट नेट बच्चों, आप किसी भी सवाल में अटक गए हो या आपसे सोल्व नहीं हो पा रहा है, बस उस क्वेश्चन का फोटो खींचना है, क्रॉप करना है, फिर सबमिट कर देना है। आपको पाँच सेकंड के अंदर वीडियो सॉल्यूशन मिल जाएगा। फिर चाहे किसी भी बोर्ड का होमवर्क हो, CBSE board, UP board, Bihar board, Maharashtra board, Rajasthan board, MP board, other board, class six से ट्वेल्थ से लेकर NEET, IIT-JEE (Mains) और एडवांस लेवल तक ऑल सब्जेक्ट का मिलेगा सोल्यूशन डॉट नेट पे। फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, बायोलॉजी का साथ ही डॉट नेट पे। नाइन्थ से ट्वेल्थ क्लास के बच्चों के लिए चल रही है हिंदी English दोनों मीडियम में Live Classes. तीन करोड़ से ज़्यादा बच्चों ने डाउनलोड करके पढ़ रहे हैं डॉट नेट पे। आप भी डाउनलोड कीजिए डॉट नेट ऐप को, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है।
इक्यावन पूछा गया है निम्न में से कौन सी किसी घटना की प्रायिकता हो सकती है। देखिए इक्यावन का क्या हो जाएंगे, ए हो जाएंगे, ठीक है, एक हो जाएंगे। चलिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर बावन में बहुलक पूछा गया है कि बहुलक है। देखिए जो ज़्यादा, जो बार बार हुलकता है उसी को हम लोग बहुलक बोलते हैं। सबसे ज़्यादा बार इसमें कौन सा अंक दिखाई दे रहा है, देखिए छः है तो बावन का सी हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर तिरपन, यदि एक गोले की त्रिज्या सात सेमी है तो इसका आयतन होगा, तिरपन का क्या हो जाएंगे, तिरपन का डी हो जाएंगे, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर चौवन, इतना का परिसर हो जाएंगे, चौवन का क्या हो जाएंगे, चौवन का ए हो जाएंगे, ठीक है, छब्बीस हो जाएंगे। चलिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर पचपन, पचपन का क्या हो जाएंगे, पचपन का बी हो जाएंगे, ठीक है। सॉरी यहाँ पे इसका आंसर गलत भी हो सकता है, इसलिए आप लोग थोड़ा सा जानते हैं तो कमेंट कर दीजिएगा। छप्पन में पूछा गया है साइन उनतीस डिग्री बाई कॉस इकसठ डिग्री का मान होगा, छप्पन का क्या हो जाएंगे, छप्पन का बी हो जाएंगे, ठीक है। संतावन नंबर क्वेश्चन, यहाँ पे निम्नलिखित में कौन आलेख द्वारा निर्धारित किया जा सकता है। देखिए संतावन का क्या हो जाएंगे, संतावन का सी हो जाएंगे, ठीक है, माध्य माध्यक दोनों हो जाएंगे, इसलिए ए और बी दोनों हो जाएंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर अंठावन, अंठावन का क्या हो जाएंगे, अंठावन का बी हो जाएंगे, ठीक है, चार बाई थ्री हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर उनसठ, cos A into sec A equal to कितना हो जाएंगे, उनसठ का क्या हो जाएंगे, सी हो जाएंगे, वन हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर साठ, the distance of the point A यहाँ पे दिया हुआ है minus A minus B from the origin will be. देखिए यहाँ पे डिस्टेंस निकालने के लिए दो पॉइंट के बीच क्या फार्मूला हो जाएंगे, साठ का क्या हो जाएंगे, साठ का ए हो जाएंगे, root A square plus B square. दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही साथ शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।